हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप भी फ़ोन पे ऐप इस्तेमाल कर रहे हो और आप उसमें अपना नाम चेंज करना चाहते हो या अपना नाम डालना चाहते हो तो कैसे करते हैं, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। मैं आपको बता देता हूं कि नाम डालने से क्या फ़ायदा होगा। मान लीजिए कोई आपको क्यूआर कोड से या नंबर के ज़रिए पेमेंट करता है तो वहाँ पे आपका नाम शो कराने लग जाएगा और कंफर्म हो जाएगा कि ये आपका ही नंबर है। तो अपना नाम कैसे चेंज करें या डालें, आइए जानते हैं। सबसे पहले फ़ोनपे ऐप को ओपन कर लीजिए अपने मोबाइल में। तो यहाँ पे हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए, यहाँ पे आपका जो फ़ोनपे ऐप है वो चालू हो जाएगा। ऊपर की तरफ आपको मिलेगा यहाँ पे एक गोल आइकन या आपका फ़ोटो, आपको इस पर टच करना है। तो यहाँ पे हम इस पर टच करते हैं। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे और आपको सबसे पहले नंबर पे ही मिल जाएगा एक ऑप्शन एडिट डिटेल्स, इस पर टच करिए। ऊपर आपको मिलेगा फुल नेम, यहाँ पे डाल दीजिए अपना नाम या अपनी दुकान का नाम डाल दीजिए ताकि लोग आपको पहचान सकें, आपका नंबर आसानी से जान सकें कि ये आपका ही नंबर है। तो हम डाल देते हैं विकास वर्मा और अपडेट चेंजेस पे टच कर देते हैं। अब कोई भी व्यक्ति हमारा क्यूआर कोड स्कैन करेगा या हमारा नंबर अपने फ़ोन पे ऐप में एंटर करेगा तो उसको पता लग जाएगा कि ये हमारा ही नंबर है, वहाँ पे हमारा नाम शो कराने लग जाएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट ज़रूर करें।